Hello guys, कैसे हो आप सब। सो I hope आप सब बहुत अच्छे हो। एंड ट्वेंटी सिक्स फेब से मैं नोटिस कर रही हूँ आपके यूट्यूब पे मेरे कमेंट्स आ रही है एंड इंस्टाग्राम पे भी बच्चों ने मुझे कांटेक्ट किया था कि मैम हम ना एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं कर पा रहे क्योंकि हमने orientationprogramme नहीं अटेंड किया था। तो बहुत से बच्चे डर भी गए हैं इस बात को लेके कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि हमें जून अटेम्प्ट देने ही नहीं मिलेगा, अब हम क्या करें। तो देखो ट्वेंटी फिफ्थ मार्च है अभी तक आपके पास, तब तक आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हो। बट ओरिएंटेशन की वजह से अब लटक गए हो ना, तो अब क्या करना चाहिए। लाइक ओरिएंटेशन की वजह से अब फंस गए हो तो अब क्या करें। तो अब देखो ओरिएंटेशन अटेंड नहीं किया है, गलती हो गई है, या icsi का चैप्टर नहीं था, या आपने वहाँ पे जो है ऑनलाइन के लिए रजिस्टर किया था, अब जो भी हुआ उसको भूल जाओ। अब क्या करना है आपको, आपको icsi को रिक्वेस्ट करनी चाहिए, मेल कर दो icsi को, मैंने मेंशन कर दिया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और रिक्वेस्ट करो कि हमें जो है orientationprogramme अटेंड करना है, एक लास्ट चांस दीजिए हमें, ओके, ताकि हम अटेंड कर सके और एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सके। तो वो हो सकता है कि एक्सटेंड हो जाए, ओके, क्योंकि icsi ऐसे करेगा नहीं कि आपसे गलती हो गई है या icsi के जो है ऑफिसेज जो है चैप्टर्स कम है, इसके वजह से आप अटेंड नहीं कर पाए, ओके। तो आपको मेल कर देनी चाहिए और प्लीज़ कुछ भी एक्सक्यूज़ेस मत दो, मैं इसके वजह से मैं बीमार था, मुझे ये हुआ वो हुआ, मैं यहाँ पे गया था, प्लीज़ ऐसा कुछ भी, मुझे ट्रैवलिंग पॉसिबल नहीं हुई। जस्ट सिंपल रिक्वेस्ट करनी है आपको, ठीक है, कि आपको जो है ओरिएंटेशन के लिए एक लास्ट चांस दी जाए। कोई भी रीज़न मेंशन मत करो अपना, icsi के पास इतना टाइम नहीं है कि आपके एक एक की मेल रीड करेगी, जस्ट आपको जो है रिक्वेस्ट करनी है ओरिएंटेशन के लिए, ओके। एंड दूसरा जो है आप क्या कर सकते हो, अब बहुत से जनों ने जो है बच्चों ने ऑनलाइन ओरिएंटेशन के लिए रजिस्टर किया था, ओके, एंड इसी बात की वजह से उन्होंने अटेंड ही नहीं किया कि मैम हमने ऑनलाइन के लिए रजिस्टर किया था तो हमने तो ऑफलाइन के लिए किया ही नहीं था, तो अब क्या करें। देखो अब जो है फेब भी लास्ट था, तब तक आपको अटेंड करना था एंड मैंने हर बार मेंशन किया है वीडियो में कि आपको अटेंड करना ही है, ओके। तो अब क्या कर सकते हो, ऑनलाइन भी जो है अभी तक इंस्टीट्यूट के तरफ से कुछ वो प्रोवाइड नहीं किया गया है ओरिएंटेशन, तो अब आपको मेल करनी चाहिए सो that आपको चांस मिले। अगर आप ऑनलाइन भी अटेंड कर लेते हो तो आप एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर सकते हो, ओके। सो प्लीज़ टेंशन ना लो, आप जो है इंस्टीट्यूट को मेल कर दो, ट्राई करो आप उनको कॉन्टैक्ट करने का, या आप ये भी कर सकते हो उनको जो है Uh, क्या करो, कंप्लेंट लॉन्च कर दो, ठीक है। आप क्या करोगे, smash dot I C S I पे लॉगिन कर दोगे, आपके पास आपका registration I D and password होगा। उसके बाद जो है आप कंप्लेंट सेक्शन में जाओगे ना, तो कंप्लेंट लॉन्च करोगे तो मोस्टली वो ट्वेंटी फोर आवर्स में रिप्लाई देते ही है। एंड बहुत से बच्चे बोल रहे हैं कि मैम हमें रिप्लाई नहीं आ रहा है, तो रिप्लाई क्यों नहीं आ रहा है, तो आपने ना प्रॉपर सेलेक्ट नहीं किया होगा, ओके। उसमें भी आपका लिख के आता है वेबसाइट में आपका इशू क्या है, तो प्रॉपर इशू आप जो है सेलेक्ट करोगे तो आपका जो है जो भी इशू होगा वो सॉल्व होगा, वो एड्रेस करेंगे, ओके। सो डरने की कोई भी बात नहीं है, ओके गाइस, तो डरो बिल्कुल भी नहीं एंड प्लीज़ एक्सक्यूज़ मत देना, सिर्फ आपको रिक्वेस्ट करनी है उनको। तो प्लीज़ कुछ भी ज़्यादा मत लिखना कि मेरा मैं बीमार था, मुझे ऐसा हुआ वैसा हुआ, कुछ भी नहीं लिखना है guys, okay. So thank you so much for watching and tension नहीं लेना।